नमस्कार दोस्तों अभी हम है मेरवा स्टेशन पे जो सीवान से ट्रेन खुली थी काट गोदाम एक्सप्रेस जिसे हम अपनी यात्रा हल्दुवानी और काट गोदाम क्लियर कर रहे हैं मेरवा इस्टेशन सीवान से 24 किलोमेटर के बाद आता है और अब जब ट्रेन यहां से खुलेगी तो 10 किलोमेटर के बाद उत्तर परदेश में हम प्रवेश कर जाएंगे बहुत ही छोटी सी जगह है मेरवा जैसा कि आप देख रहे हैं साफ सूत्री इस्टेशन अभी अच्छी बारिस हुई है इसलिए हर तरफ पानी ही ने जरा रहा है सीवान से मेरवा के बीच में ही जी रहा दई गाउं आता है जो हमारे प्रतम राश्टपती डॉक्टर राजंद प्रसाद की जन्म अस्थली है झाल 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 कुछ दिनों पहले तक पूट अबर प्रीश भी नहीं था पर अब यह है और भी सुविदाएं उद्लब खुल गई है इस इस पिसन पे तो वीडियो देखिए सब्स्क्राइब कीजिए मेरवाद सेब्सक्राइब करें और दोस्तों को सियर करें झाल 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 झाल